देश और पूरी दुनिया आज भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की तारिफ करते थक नहीं रही है। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने एक व्यक्ति को पूरे देश की जनता के सामने परिजत कराया। लिडिंग और लर्निंग की खुश्यों को बातने का। ये हैं पौन मार्यपन। पौन मार्यपन तमिल नाडू के तुतु कुड़ी में रहते हैं। तुतु कुड़ी को पल सिटी यानि मोत्यों के शहर के रुप में भी जाना जाता है। ये कभी पान्डियन सामराज्य का एक महत्वपन केंद्र था। यहां रहने वाले मेरे दोस्त पौन मार्यपन हैर कटिंग के पेशे से जुड़े हैं। और एक सेलून चलाते हैं। बड़ छोटा सा सेलून है। उन्होंने एक अनोखा और प्रेणादाई काम किया है। अपने सेलून के एक हिस्से को ही पुस्तकाले बना दिया है। तो पौन मार्यपन जी उस ग्राहक को डिसकाउंट देते हैं। है न मैजेदा। यह है पौन मार्यपन। पौन मार्यपन तमिलनाडू के तूति कोरीन में रहने वाला एक साधारन सवयक्ति है। जिसने अपने अस अधरन कारे से प्रदान मंतिर नरेंद्र मोधी को मजबूर कर दिया कि वो उनका परीचे पुरी दुनिया पुरी देश के साथ करा है। तूति कोरीन के रहने वाले पौन मार्यपन एक हेर ड्रेसर है। गरीबी के चलते वो आठ वीक अक्षा के बाद नहीं पढ़ पाए। पौन मार्यपन हर युवा को पढ़ने की आदट दलवाना चाहते हैं। इस कारण उन्होंने स्कूल छोड़ने के बाद एक सेलो का कारोबार चुरू। तो साथ ही अपने शौक को जिन्दा रखने के लिए उन्होंने किताबे रखनी भी शुरू कर दी। उनके सेलो में करीबन 800 से ज्यादा किताबे को कलेक्शन है। किताबे पढ़ने और फीडबेक देने वाले गरहागों को वे 30% डिसकाउंट भी देते हैं। दरसल पोन मरियपन ने ग्यान बढ़ाने के शौक के चलते पहले अपनी सेलोन में एक आडियो सिस्टम सेट कर रखा था। इसमें उन्होंने प्रसित तमिल वक्ता, सूगी शिवम, निल्ली कनन, तमिला रूवी मिनियन और भारती भासकर की स्पीच प्ले करते थे। इसके बाद जल्दी उन्होंने किताबे पढ़ने का भी शौक लग गया और उन्होंने किताब इखटा करना शुरू कर दे। जिसके बाद सैलों में डिस्प्ले करने का उनको विचार आया। पौन मरियप्पन ने 6 साल पहले 200 किताबों से कलेक्शन शुरू किया था और आज उनके पास तकरीबन 850 किताबे हैं। इन में से अधिकतर तमिल और इंग्लिश में हैं और कुस्तो महान नेताओं के जीवन पर आधारित हैं। उनकी इस नेक पहल के लिए कई लोगों ने उनकी तारीफ की। पौन मरियप्पन के पसिंदिदा लेकक ए रामा करिशन ने भी उनकी इस प्रयास के लिए उनकी तारीफ की। प्रयास